नमस्कार सातियो राहूल बिश्रा नाम से पुकारा जाता है उनको और आप देख रहे हैं बुंदेली हलचल सातियो आज हम राय हॉस्पिटल में मौजूद हैं जो की मक्रोनिया में स्थित है सागर शहर में और आज हमारे साथ डॉक्टर अंशुल नेमा हैं जो एमडी है इन एनिस्थियोलोजी एन क्रिटिकल केरिंग तो आज हमारे साथ डॉक्टर अंशुल जी जो है वो आज इस कोविट के अंसर्टेन टाइम में जितनी भी भ्रामक ख़बरे या जो डाइट प्लान हमें अपनाना चाहिए इन सब बादरे में बात करने के लिए हमारे साथ डॉक देखिए मैं बताना चाहूंगा कि जो कोविट नाइंटीन है जो लोगों तक फैल रहा है एक से दूसरे में फैलने वाली विमारी है तो हम बात करेंगे इस से बचने के लिए हम क्या करें और प्लस किस तरह की लाइफ इस्टाइल हमको रखनी चाहिए तो सबसे पहले बच सबसे पहले तो आप मास्क लगाएं मास्क को लगाने का सही तरीका यह है कि मास्कों को अपनी नाथ के ऊपर रखें हमेशा और हमेशा टाइट रखें ताकि इधर उदर से भी हवा बाहर ना निकल सके ना आपकी बाहर की हवा अंदर जा सके ठीके दूसरा मैं कहूंगा वहीं किल हो जाएगा फिर आप कोई भी काम करेंगे तो वह वायरस एक इस्तान से दूसरे इस्तान तक नहीं फेले तो यह सामन्ने चीजे हैं जो प्रिकोशन हमको लेना जरूरी है इसके अलावा से जैसे मास्क लोग लगाते ही हैं फिर भी कई लोग कहते हैं कि आमने कोरो बहार से लगवग कहीं भी जाते हैं दूम से मिलते हैं तो खुद इन्फेक्टिट हो जाते हैं हैं कि अब बहार से आए हो तो अपने सारे को एक तरफ रख दीजिए सारी जो सामान है उनको घर को एक कॉने में रखिए पहले उनको सैनिटाइज करिए उसके बाद उनको इनको ब्रेक करें वायरुस को एक से दूसरे इस्थान तक फैल ने से रोकना है सर जिस तरह से हम देख रहे हैं कि कोविड नाइनटीन जो को कोरोना वायरुस डिसीज जिसका फुल फॉर्म है यह जो हमारे दुनिया में आया इसके बाद हमें कह सकते ही कि पैरडाइम शिफ्ट हुआ है लोगों के सोचने में लोगों की लाइफस्टाइल में सबसे पहले जो इनसान पहले दस से पांच की जॉब भी करता था जो इनसान पहले काफी समय तक आफिसों में बताता है आज वो वर्क फरम हों कर रहे हैं तो सारे लोगों की लाइफस्टाइल बदल चुकी है सोना भी बदल गया खाना इक टाइम भी बदल गया है सब कुछ बदल रहा है तो आप ढोक्टर अंशुल नेमा बैसिकली क्या सोचते है कि कि सतरे की लैफस्टाइल हमें इस COVID-19 के दौर में जीनी चाहिए देखिए बिलकुल बहुत अच्छा सवाल किया आपने क्योंकि लाइफ स्टाइल का बहुत ज़्यादा प्रवाव पड़ता है कोरोना से लड़ने के लिए जो लाइफ स्टाइल है वो जब भी कोरोना वायरस हमें फैलता है कोरोना किसी में अटेक करता है तो एस सच कोरोना की कोई दबाई तो है नहीं तो जो भी करना है शरीर को खुद लड़ना है कोरोना से तो उसके लिए शरीर की रोगपती रोधक शमता होना बहुत ज़्यादा ज़रूर है जिसको हम इम्मिनिटी बोलते हैं तो आपनी लाइफ स्टाइल इस तरह से मोडिफाइट करें या इस तरह की रखें कि आपकी शरीर की रोगपती रोधक शमता जो है उसको बल मिले वह इस ट्रॉंग हो जाए तो तीन तरह से हम महली देख सकते हैं रोगपती रोधक शमता को स्ट्रॉंग करने के लिए तो पहला तो अपना खान-पान खान-पान में आपको इस तरह के परिवरतन लाने हैं कि आपका इम्मिन सिस्टम जो है बोड़ी का इम्मिनिटी जो है वो स्ट्रॉंग हो दूसरा आपको फिजीक पर बात की है कि क्या लाइफस्टाइल में हम अपनाना चाहिए तो सबसे पहले एक एक करके बात कर लेते हैं सबसे पहले खान-पान नॉर्मल भी हम देखते हैं कि खाना सबसे जादा जरूरी है इस महामारी के पहले भी और जब यह महामारी चली जाएगी उसके बाद भी लोगों के लिए एक ये यक्ष प्रस्न है कि खाना किस तरह का खाएं खाना क्या खाएं खाना में क्या ना खाएं तो यह सरसवाल आज की critical दोर में तो जरूरी है कि किस तरह का खाना हमें खाना चाहिए खानपान की बात की है तो हमें अपनी डाइट में खानपान में ऐसी चीजें सामिल करनी हैं जो हमारी सरीर में इम्मुनिटी को बूस्ट करें या रोग पती रोधक चमता को बढ़ाएं तो उसके लिए सबसे जरूरी है प्रोटीन डाइट प्रोटीन डाइट प्रोटीन जैसे आप चने में राजमा हुआ छोले कि यहर बढते हैं तो अगर मिंदल्स की बात की जैये तो सबसे जरूरी मिंदल्स जो है वो जिंक है । अहिसे सब आफको को हरी पत्तेदार सबजियों में मिल जाएंगे और इसके अलावा पानी बहुत पीना है करीब तीन से पांच लीटर पानी पेशन इसको कोविड जिसको कोविड हुआ है वो भी पिए और जिनको नहीं हुआ है वो भी पिए ताकि इससे आपका शरीर हाइडरेट रहेगा और आप थोड़े फ्रेश महसूस करेंगे और आपकी इम्मुनिटी भी स्ट्रोंग होगी डाइट के बाद दूसरी बात आती है फिजिकल एक्टिविटीज किस तरह की फिजिकल एक्टिविटीज हमको करनी चाहिए जिससे इस कोविड-19 के वाइरस से और को कोरोना वाइरस से हम बद सकें देखिए फिजिकल एक्टिविटीज में सबसे पहले तो अगर आप योगा करते हैं तो आप योगा कीजिए इसके लाबा कोई लोग जिसको कोरोना है जिसको हलकी तकलीफ है सांस लेने में जिसको कोई सिम्टम्स नहीं है बट रिपोर्ट पॉजिटिव है तो लाइट एक्सराइज अपने शरीर को स्ट्रॉंग बनाएगा और ब्रीधिंग एक्सराइज जो है वो आपकी लंग्स की एक्सराइज होती रहेगी तो आपको कोरोना वाइरस का संक्रमंट हो भी गया तो वो उतना घातक नहीं होगा सर जैसे कि हम देखते हैं कि योगा में भी लोग बहुत स्ट्रेच्ट योगा कर लेते हैं जो शायद शरीर के लिए नहीं भी होता जैसे कुछ पेशेंट होते हैं लाइक कमर का दर्ध है और आप ऐसे हार्ड योगा कर रहे हैं तो योगा भी स्पेसिफिक प्राणायाम बे अब बेट एक्सराइस करने की तो वह उसे को कर सकते हैं बाकि सिंपल अगर कोई भी बेखती जिसको आदत नहीं भी है योगा करने की वह सिंपल ब्रीथिंग एक्सराइज या वाकिंग तो करी सकता है तो यह सब चीजें फिजिकल हेल्थ को स्ट्रॉंग रखने के लिए ज जैसे की सर हम घरों पर भी देखते हैं कि यदि कोई मेंटल हेल्स सफर्ड है तो बहुत काना फूसी खुसपूसी वाली बातें आ जाती है उसको यह हुआ उसको वह हुआ मतलब ऐसे ट्रीट किया जाता है कि दिमाग आपके शरीर का हिस्सा है ही नहीं यदि आपको खरों च मेंटल हेल्स का मतलब है आप पॉजिटिव रही है किसी भी चीज को जैसे आप सोच रहे हैं उसके दूस परिणाम को सोच लेते हैं हम केबल और उसके बारे में जो नेगेटिव चीज है नेगेटिव इंफोर्मेशन है के वर वो कलेक्ट कर लेते हैं और परेशान होने उसको ठीक कर रहा है या धीरे धीरे उससे स्वस्त हो जाएंगे यह बहुत इंपोर्टेंट पार्ट है में दूसरा अगर बात की जाए कि हम पॉजिटिव कैसे रहें तो सबसे पहले तो आप मीडिया में इतनी ज्यादा नेगेटिव खबरें आजकल चल नहीं है तो उस न देखिए इसके अलाबा आपके घर में कोई पेशेंट है कोरोना पेशेंट है जो ओल्डेडी परेशान है उसकी वजह से ओबियस्ली आप लोग भी सब घरवाले भी सब परेशान होंगे और कहीं न कहीं होंगे तो वो डिप्रेशन इतना जादा नहीं रखना है कि वो जो से उसको इंपेक्ट करें उसके सामने पॉजिटिव रखी है अभी मैंने ख़बर पड़ी थी कि एक दंपत्ती और उनका लड़का कोरोना पॉजिटिव हो गए उन्होंने एडमेट हो गए और साथ दिन में तीनों लोग कोरोना को हरा कर अच्छी तरह से स्वस्त होका घर लो वो बस यही प्लान करते रहे इसका मतलब यहीं कि उनने कहीं न कहीं अपने आपको बिजी रखा खुश रखा और जो नेगेटिव चीजह हैं उससे अपने आपको दूर रखा तो वो चीज उनका इतना काम में है कि उसके कारण जो रोग पती रोदक चमता है उनकी बढ़ होई तो mental health obviously मतलब बहुत ज़्यादा impact करता है आपकी रोग जैसा कहते है सर की बीमारी दिमाग आपका एक कितना बड़ा प्रिकरिंग पॉइंट होता है कि दिमाग बीमारी बना भी देता और दिमाग बीमारी ठीक भी करता है तो मुझे यही लगता है सर जैसे कि आज यह कि मतलब में सारे दर्शकों से और मीडिया कर्मियों के माध्यम से भी यह कहना चाहूंगा कि जो आज एक ख़बर फैली हुए कि मतलब फैली नहीं हुए बन ऐसी गई है कि यदि आपको कुरोना हुआ है तो आप मर जाएंगे जबकि ऐसा नहीं है यदि हो रहा है ऑक्सिज कि अपने आपको ऐसी ख़बरों से दूर रखना है प्लस कोरोना से मरने वाले लोगों के आकड़े प्लस कोरोना की कितने केस आ रहा है रोज इन आकड़ों से दूर रही है क्योंगी यह सबसे जाधा नेगेटिव इंपक्ट करते हैं आपके दिमार में दूसरा आप जो भी चीज पसंद करते हैं जो भी स्पोर्ट्स आपको पसंद है मतलब इंडूर स्पोर्ट्स दूसरा मनो रंजन के जो भी साधान आप नॉर्मल लाइट कीजिएगा तो उससे क्या है आपका डिप्रेशन भी दूर हो जाएगा आप पोजिटिव रहेंगे मेंटल हेल्थ आपक आपको मदद मिलेगी सर आज हम एक कोरोना वाइरस के दौर में भ्रांतियों के दौर में भी बहुत गुजर रहे हैं पहले तो सर में जैसा आप खान पान बात कर रहे थे कि क्या खाएं क्या ना खाएं लोग अभी जैसा कि मौसम हमारे यां गर्म हैं तो लोग धही भी खा पानी में पिएंगे कि गर्मी भी और एक बहाना यह रहता है कि विटमिन C मिलेगा तो यह क्या ले सकते हैं अभी इसमें अभी नहीं ले सकते हैं बिल्कुल ले सकते हैं देखिए इन चीजों पर रोक केबल उन पैशेंट्स के लिए हैं जिनको खांसी ज्यादा आ रही है जि सब्सक्राइब गार्णी चीजें भी खा सकते हैं तो ऐसा कोई परेज नहीं है इस तरह के मतला इस इंफेक्शन के इसको रोकने के लिए यह इस इंफेक्शन में इस तरह कोई परेज नहीं है सब जैसे कि अभी कोई-19 के दौर में हम बहुत सारी चीज़ां देख रहा है कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको लोग खरीद देना अफोर्ड नहीं कर सकते जैसे कि बात करें ऑक्सीमेटर की आज इतनी जरूरी चीज हो गई है ऑक्सीमेटर दो हजार से नीचे का कहीं ऑक्सीमेटर मिल भी नहीं रहा है तो सर हम अपने ऑक्सीजन लेविल को बिना ऑक्सीमेटर की किसी चीज़े कर सकते हैं क्या बिलकुल एक तरीका है आप जैसे देखना चाहें कि प्रॉपर ऑक्सीजन मेंटेन है कि नहीं या आपको सांस की तकलीफ तो नहीं है तो उसके लिए आप एक सिंगल ब्रीथ लीजिए मतला एक गहरी सांस लीजिए इस तरीके से और काउंट करना स्टार्ट करें जैसे एक दो तीन चार पांचे साथ आट नो तस ग्यारा वर तेरह ऐसा करके थर्ट बिना सांस छोड़े मतला सांस जो है वो आपको काउंटिंग करते हुई छोड़नी है तो आप एक घहरी सांस लेके 30 से 40 तक अगर नॉर्मली आप काउंट कर पा रहा है इसको कर पा रहा है तो आप मतलब स्वस्त हैं आपका ओक्सियन लेवल ठीक है क्योंकि सिंगल ब्रीथ इसको सिंगल ब्रीथ टेस्क बोलते हैं इसको को अपन ब्रीथिंग डिफिकल्टीज में यूज करते हैं सर जिस तरीके से अभी हम कुछ भ्रामक खबरों के बारे में बात कर रहा हैं ब्रामक नहीं जैन्यून खबरे भी हैं कि वेक्सिनेशन के बाद भी कई लोग पॉजिटेव हो रहा हैं वेक्सिन लगने के तो यह व वेक्सिन की एफिशेंसी पर सवाल भी उठ जाते हैं दूसरी बात वेक्सिन जो लोग लगवा रहे हैं उसके बाद जब पॉजिटेव हो रहा है तो जो जिनने नहीं वेक्सिन लगवाई है वो यह कह रहे हैं कि वेक्सिन भी हमारे यां थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक है जो हमें अब बेक्सिन भी लगवानी क्योंकि कोरोना तो इससे भी हो रहा है तो सर इसपर आपको क्या कहते हैं नहीं हो सकते अगर वेक्सिन लगवा यह हैं जो होने वाला शरीर पर डेमेज है, उसकी तीवरता कम हो रही है, मतलब कहीं न कहीं जो जितने आकरमक तरीके से लोगों में कोरोना इंफेक्शन अफेक्ट करता है, वो आकरमक ता कोरोना की कम हो जाएगी अगर आप वैक्सिनेटेट हैं, क्योंकि यह एक्चुली यह जो वै वैरस से लड़ने के लिए जादा है, तो उनमें होने वाला डेमेज बैक्सिन के बाद कमी होगा, सर अंत में आपका इस पूरे वीडियो और पूरे कोरोना वैरस पर आपका डॉक्टर अंशुल नेमा का क्या कहना है, क्या कहना चाहेंगे, सर अंत में, देखिए मैं सभी ल लेते रहिए, मास्क लगाईए, सेनिटाइजिशन कीजिए, चुकि मास्क की बात हुई, तो मैंने अभी मास्क हटा रखा है, चुकि मैं चाहता था कि मेरी आवाज आप लोगों तक क्लियर पोचे, इसलिए मैं अपने भाई के साथ सोचल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते हु यह थे हमारे साथ डॉक्टर अंशुल नेमा, और ऐसे ही कई हेल्थ एपिसोड और खबरों के लिए आप बने रहे हैं बुंदेली अल्चर पर, धन्यवाद